घर घर भी जा कर के हम बेच लेते हैं, रास्ता जिधर से होता है तो जिनको ज़रूरत होती है वो ले लेते हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ जी।
मालती vishnuraj के दर्शक जो है जानना चाहते थे, इसलिए मेरा ये सवाल था कि मालती के द्वारा जो भी संपत्ति बनाई गई हो, कहीं लोग समझ रहे थे कि उनके पिता उसका उपयोग कर रहे हैं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं। अगर ऐसा किसी को ऐसा लगता है तो बाकायदा वो चेक कर।
हम्म। अच्छा, आप बाहर कमाने नहीं गए, क्या कारण था?
कारण ये है कि अब बेटी का तो आपको पता है कि उस मुकदमा के लिए, उसका पैरवी करने के लिए ज़रूरत मेरी है, क्योंकि दुखी मैं हूँ, बेटी मेरी थी।
हम्म। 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 और क्या लोगों को ये आकलन था कि मालती के पिता को दुकान खोलना पड़ेगा, ठेला चलाना पड़ेगा?
अब इसके पीछे मैं क्या कहूँगा, मजबूरी तो है।
हम्म। हम्म।
मालती के पहचान के लोग थे, मैं उनका भी स्वागत करूँगा कि जो लोग आए थे वो भी ठीक हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अब परिस्थिति हमारे ऊपर है कि हमें सारा कुछ करना है।
हम्म, हम्म। हम्म। मित्रों नमस्कार, हमारी मौजूदगी है जनपद संत कबीर नगर में और संत कबीर नगर उमरी कला एक गांव है। उमरी कला सुर्खियों में रहा है, Malti Chauhan का पैतृक गांव है। यहीं से Malti Chauhan पैदा होती हैं और यहीं पे Malti Chauhan का अंतिम कर्म होता है। Malti Chauhan सोशल मीडिया पे एक चर्चित चेहरा थी, लोग उनको जानते हैं, पहचानते हैं। और Malti Chauhan की वो परिस्थितियाँ याद करिए कि जब Malti Chauhan इस दुनिया में थी, पति पत्नी मिलकर के काम करते थे, लाखों करोड़ों फॉलोअर थे उनके। जैसे ही ये घटना घटित होती है तो परिस्थितियाँ परिवर्तित हो जाती हैं। Malti Chauhan अब इस दुनिया में नहीं है और हम लोग उनके गांव में हैं। Malti Chauhan के पिताजी हैं। इसके पहले मालती के पिता क्या करते थे, मालती के परिवार में कौन-कौन था और मालती के घर की परिस्थितियां क्या थीं, दुकान क्यों खोले हैं, ये सब कुछ जानेंगे और बातचीत करेंगे। आपके परिवार में कौन-कौन था?
परिवार में हमारे दो बेटे थे, चार बेटियां थी, उनकी सबकी शादी कर दिए थे।
जी। जी।
छोटे बेटे का भी शादी नहीं किए हैं।
जी।
तो हमारा परिवार बहुत हंसी खुशी से चल रहा था।
जी। मतलब कि छह बच्चों में आप पांच बच्चों की शादी कर दिए हैं और एक बच्चे की शादी नहीं हुई।
एक बच्चे के भी नहीं किए हैं, जो निरहु चौहान जिसको कहते हैं, शिव कुमार उर्फ निरहु चौहान।
जी। जी। आप क्या करते थे?
हम पेंटर का काम करते थे, फर्नीचर पेंटर का काम करते थे।
कहाँ रहते थे?
चंडीगढ़ में रहते थे।
कितना कमा लेते थे?
अब ठेके का काम होता था, एक दो आदमी रख करके भी तीस पैंतीस चालीस हज़ार रुपये तो कमा ही लेते थे महीने में।
जी। जी।
हाँ जी।
अच्छा, ये जो घटनाक्रम अभी चला और ये घटना घटित हुई, इसकी जानकारी आपको कब हुई थी?
ये कोई हमारे को नवंबर में इसकी जानकारी जब हुई थी, जब इन लोगों में तनबन चल रहा था कि तनाव काफ़ी इन लोगों के अंदर हो गया था, तो जब हम यहाँ पहुँचे हैं तो अट्ठारह तारीख को समझौता किए हैं।
जी। जी।
ये कोर्ट में जाके बाकायदा लिखा पढ़ी होकर के समझौता हुआ है।
जी। जी।
उसके बाद वो जाती है और बाईस तारीख को हमारा बात होता है और बाईस तारीख को एक वीडियो वायरल विष्णु करता है कि मालती से कहवाता है कि हम पापा के साथ आज ससुराल जाएंगे।
जी। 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 जी।
तो जब बच्चे हमारे देखते हैं, क्योंकि मैं छोटा मोबाइल चलाता था तो हमें तो पता नहीं, तो बच्चों को जब पता लगा है तो उन्होंने जब फ़ोन किया तो कहते कि इसने विष्णु ने कहा ऐसे कहवाया है कि कोई पत्रकार या यूट्यूबर कोई आएगा नहीं।
जी। जी। जी।
और उसी रात को ये एक घटना होता है। तो साक्ष्य को यानी सबूत को मिटाने की पूरी पूरी साजिश कर रखा है।
हम्म। हम्म।
इस चीज़ को कोर्ट भी देख रहा है, प्रशासन भी देख रहा है और पब्लिक भी देख रही है।
हम्म। हम्म।
हाँ।
अच्छा, ये जब दौर चला था तो यहाँ हज़ारों की संख्या में लोग आते थे। उस उस दौर को और इस दौर को देखा जाए तो किस प्रकार से कैसे मैनेज कर रहे हैं और क्या लोगों को ये आकलन था कि मालती के पिता को दुकान खोलना पड़ेगा, ठेला चलाना पड़ेगा?
अब इसके पीछे मैं क्या कहूँगा, मजबूरी तो है।
हम्म। हम्म।
मालती के पहचान के लोग थे, मैं उनका भी स्वागत करूँगा कि जो लोग आए थे वो भी ठीक हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अब परिस्थिति हमारे ऊपर है कि हमें सारा कुछ करना है।
हम्म हम्म। हम्म। ये दुकान क्यों खोलना पड़ा?
तो दुकान अब खोलना पड़ा कि बेरोज़गार होने को वजह से कोई काम काज यहाँ तो इस तरह का हमारा है नहीं।
हम्म।
और तो मैं सोचा चलो सब्ज़ी का काम शुरू कर देते हैं, सब्ज़ी की ज़रूरत हर किसी को होती है, उसी में थोड़ा बहुत और भी सामान बच्चों का भी रखेंगे ताकि हमारा खर्चा पानी जो है
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
निकलता रहेगा।
हम्म हम्म।
हाँ जी।
अच्छा, ये दुकान कितने लागत में जो है आपकी तैयार हुई है?
अभी तो कोई मान के चलिए कि पंद्रह बीस हज़ार रुपया मैं लगा दिया था, जिसमें ग्यारह हज़ार रुपये का ऋणाई आ गया है, ठेला गाड़ी, और बाकी साग सब्जी में अपना वही लगा करके चला रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
हाँ जी।
कहाँ से सब्जी उठाते हैं?
ये सब्जी मंडी हमारे खलीलाबाद में इधर है, वहाँ से उठाते हैं सब्जी, ताज़ी सब्जी वहाँ मिल जाती है रोज़ का रोज़, वहीं से लाते हैं और बेचते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ जी।
अच्छा, कितना कमा लेते हैं दुकान से?
अब जैसे सेल हो जाए, जो सेल हो जाता है उसी हिसाब से कि पाँच रुपया चार रुपया किलो पीछे मार्जिन होता है।
हम्म। हम्म।
तो मान लो दस किलो हो गया कोई आइटम, कोई पाँच किलो हो गया, कोई दो किलो हो गया, तो इसी हिसाब से हो जाता है, सौ दो सौ रुपये का, ढाई सौ रुपये का काम हो जाता है।
हम्म।
हाँ जी।
अच्छा, आप बाहर कमाने नहीं गए, क्या कारण था?
कारण ये है कि अब बेटी का तो आपको पता है कि हरा हुआ है और उस मुकदमा के लिए, उसका पैरवी करने के लिए ज़रूरत मेरी है, क्योंकि दुखी मैं हूँ, बेटी मेरी थी, इसलिए उसको इंसाफ दिलाने के लिए और ख़ुद को इंसाफ पाने के लिए जो है केस हो गया है कोर्ट कचहरी में।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
अब इसलिए तारीख पर तारीख पड़ता जा रहा है, तो बाहर जाने का कोई चांस नहीं हमें मिल रहा है, नहीं मिला।
हम्म। हम्म। कब तक चलाएंगे दुकान?
दुकान चलती रहेगी, दुकान अब जैसे खोल दी है तो चलती रहेगी, बच्चे हैं, हम नहीं रहेंगे तो बच्चे चलाएंगे और हम रहेंगे तो हम चलाते रहेंगे।
हम्म। हम्म।
हाँ जी।
बिक्री हो जाती है?
हाँ, बिक्री जो सामान ले आते हैं थोड़ा बहुत जो भी ले आ रहे हैं, अभी नमी दुकान है, दो हफ्ता हुआ तो सामान बिक जाता है, जो ले आते हैं थोड़ा थोड़ा सामान लाते हैं बिक जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ जी।
अच्छा, जो भी लागत लगाए हैं वो स्वयं अपने पास से लगाए हैं या फिर किसी से ले दे करके?
नहीं नहीं, अपने पास से लगाए हैं,
हम्म।
जो है, जो भी ताकत वो लगाए हैं अपने पास से, अपने पास से क्या जैसे हित मित से भी ले लिए हैं, कुछ उधारी इनसे उनसे भी ले करके, कुछ अपने पास दो चार हज़ार रुपये था तो लगा करके अपना ले लिए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब इसी में से कमा कमा करके धीरे धीरे उनका भी देंगे।
हम्म।
हाँ।
हम्म। Malti Chauhan एक चर्चित चेहरा थी, लाखों कमाती थी, तो परिवार की परिस्थितियां इस तरीके की हैं और इसको, इस सच्चाई को कोई जानने की कोशिश नहीं किया।
अब आपको ये पता है कि गुरु का धन और बेटी के धन पे बाप का कोई अधिकार नहीं होता, इसलिए आज तक हमने उससे ऐसी कोई बात नहीं किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं केवल यही कामना करता था कि तुम लोग रहो, खुशी रहो, सुखी रहो और कमाओ खाओ, और हमें कुछ नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म।
हम अपना कमाने खाने भर के उतना हमें मतलब कारीगरी हम सीख लिए थे कि हम अपना कमा खा सकते थे।
हम्म। हम्म।
और चंडीगढ़ में हम रह करके भी वहाँ पर आराम से काम करते थे।
हम्म। हम्म।
और वहाँ आप लोग की ओर से मैं जो है हाउसिंग बोर्ड कॉम्प्लेक्स में हमारा एक छोटा सा रूम भी है, तो हमें इस चीज़ का कोई चिंता नहीं था।
हम्म।
हम कभी बेटी से ये नहीं कहा कि हमें कुछ चाहिए।
हम्म। मालती vishnuraj के दर्शक जो है जानना चाहते थे, इसलिए मेरा ये सवाल था कि मालती के द्वारा जो भी संपत्ति बनाई गई हो, कहीं लोग समझ रहे थे कि उनके पिता उसका उपयोग कर रहे हैं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं। अगर ऐसा किसी को ऐसा लगता है तो बाकायदा वो चेक कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
जो पैसे उसके आए हुए थे अमरनाथ के खाते में, उसमें एक लाख दस हज़ार रुपया वो दिया था, जो कि उसके काम क्रिया में भी लगा है, और जो थोड़ा बहुत बचा ये युवराज के पालन पोषण में चला गया है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
वो अपने हाथ से स्वयं का बोलता है बेटे के अकाउंट में आया था, मैं जा कर के खुद करवाया कि उनके अकाउंट में कर दीजिए ताकि उसका पालन पोषण अच्छी तरह होए।
अच्छा, युवराज कहाँ है?
युवराज हमारे बड़ी बेटी के पास है, बिल्कुल सुरक्षित है, कोई चिंता की बात नहीं है।
हम्म, सुरक्षित? हम्म, युवराज का जन्मदिन आने वाला है।
हाँ जी। जन्मदिन इस दुखद घटना में अभी बहुत कम ही दिन हुआ, साल भी नहीं बीता है, तो हमारे हिसाब से हम उसका जन्मदिन नहीं मनाएंगे अब की।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
अगले आने वाले टाइम में आप सबको इनवाइट करेंगे और आप सबसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप लोग को बुलाएंगे, तब जन्मदिन उनका मनाएंगे और धूमधाम से मनाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
हाँ जी।
आपके बेटी का परिवार खुशहाल परिवार था। जो परिस्थितियां आई, इन परिस्थितियों का कभी आप सोचे थे कि बेटी के जीवन में ऐसी भी परिस्थितियां आ सकती हैं?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं सोचा था। अभी अगस्त महीने में ये लोग हमारे पास चंडीगढ़ भी गए थे, वहाँ रह कर भी आए हैं।
हम्म।
ऐसा कुछ भी नहीं सोचा था, लेकिन इसके अंदर अब क्या है क्या नहीं है, अब ये प्रशासन उसकी छानबीन विवेचना कर रही है, कौन इसमें दोषी है कौन निर्दोष है, अब ये प्रशासन के ऊपर ही है।
हम्म। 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 हम्म।
हाँ जी।
अब तक की कार्रवाई से कितना संतुष्ट हुए आप?
अब अभी तो हम पूरा संतुष्ट हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि हम प्रशासन से कोई दुखी हैं या प्रशासन हमारे साथ गलत कर रहा है।
हम्म। हम्म।
सब मैं संतुष्ट हूँ पूरा।
हम्म।
मेन मुजरिम तो हमारा विष्णु है, वो तो है जेल में, कारागार में है।
हम्म।
बाकी लोग जो इसमें उसके सहयोगी थे, वो विवेचना में मैं नाम दे दिया था सीओ साहब के पास, तो अब वो विवेचना अधिकारी वही हैं, वही जो करेंगे वो होगा।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
कौन दोषी है कौन नहीं दोषी है अब उनके हाथ में है, वही जानेंगे जी।
हम्म। और जो अन्य तीनों लोगों का नाम ले रहे थे आप?
जैसे राहुल चौरसिया हुआ, राधिका हुआ, अर्जुन वर्मा हुआ, इनका भी मैं तहरीर में नाम दे रखा हूँ, उनके घर वालों का भी नाम दे रखा हूँ।
हम्म। हम्म।
अब ये प्रशासन के ऊपर है, विवेचना अधिकारी के ऊपर है, वही जो करेंगे वही होगा जी।
हम्म। हम्म।
हाँ।
मालती के पिता एक दुकान खोले हैं। अब दुकान क्यों खोले हैं इसको आप समझ सकते हैं। परिस्थितियां जैसे जैसे बीतती गई, पहले लोगों का यहाँ पे हुजूम रहता था, इस गांव में भीड़ भाड़ का माहौल रहता था, दस बीस पचास सौ लोग प्रतिदिन आते थे। आते थे कि नहीं आते थे उस?
नहीं आते थे, उस टाइम आते थे, जब तक उनका सुरमी नहीं हुआ तब तक ही लोग आते रहे।
हम्म।
हाँ,
धीरे धीरे लोगों की संख्याएं कम हो गई, हम्म।
कम होते चली गई है और अब कोई नहीं आता है।
हम्म।
अब आने जाने से हम क्या करेंगे, करना तो मुझे है, इसलिए हम ये छोटा मोटा अपना काम करके और अपनी परिस्थितियों को सुधारने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
हाँ जी।
तो ये मालती के पिता है, अभी आपने सुना, ये कुछ और भी कर सकते थे, बाहर जा कर के नौकरी भी कर सकते थे, लेकिन कहीं ना कहीं इनका दृढ़ निश्चय है कि जो मामला चल रहा है उसमें मालती को न्याय मिले, इसके लिए इन्होंने दुकान खोल लिया है। अब दुकान खोले हैं तो 100-200 की इनकम होती है, ऑनेस्ट हैं, ईमानदार हैं, इसलिए अपने दुकान पे रह कर के काम करना चाहते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये सब्जियों को ले आकर के अपने गांव वालों के लिए उपलब्ध कराते हैं, उचित मूल्य में उपलब्ध कराते हैं। अच्छा, मार्जिन क्या ले लेते हैं आप?
बस वही चार रुपया, पाँच रुपया, दो रुपया जैसे होता है उसी अनुसार से चला रहे हैं जी।
हम्म, बाजार के अपेक्षा बराबर के रेट में देते हैं या फिर महंगा?
हाँ जी। नहीं, बाज़ार की अपेक्षा में जिस तरह बाज़ार में फुटकर में बेच रहे हैं उसी तरह हम भी बेच रहे हैं।
हम्म, अच्छा, आगे इस दुकान को बढ़ाना चाहेंगे कुछ?
हाँ जी। हाँ, बढ़ाएंगे।
हाँ।
अब धीरे धीरे जैसे हमारी पोजीशन सही होती जाएगी उसी तरह धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके बढ़ाते जाएंगे।
हम्म, हम्म।
हाँ,
तो ये दुकान को थोड़ा-थोड़ा और बढ़ाएंगे और घर पे ही रहेंगे। और यहाँ देखिए ये ठेला, जो ठेला पे ये लाल मरचा लेकर के और गांव-गांव में इसको वितरण करते हैं। कैसे इसको बेच रहे थे आप?
ये चालीस रुपया किलो बेचते हैं।
हम्म।
और ये मिर्चा इसी सीज़न में सर्दियों में ही मिलता है, मौसम साफ़ होता है तो लोग इसको लेते हैं, इसका अचार बनाते हैं, इसमें मसाला वगैरह डाल करके और एक बना करके रख देते हैं, सालों साल ये चलता रहता है उनका।
हम्म। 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 हम्म।
इसलिए इसको गांव के लोग बहुत पसंद करते हैं जी।
अच्छा, ये लोग आपके दुकान पे खरीदने आते हैं या डोर टू डोर आप जाते हैं?
नहीं, खरीदने भी दुकान पे भी आ जाते हैं और टू टू टोर में भी जो क्या बोलते हैं गांव में भी जा कर के घूम के भी बेच लेता हूँ।
हम्म। हम्म।
कुछ लोग ऐसे हैं क्योंकि ज़्यादातर औरतों के मनपसंद की चीज़ें होती हैं, वही इनको बना भी सकती हैं।
हम्म।
आदमी के बस का तो उतना है नहीं कि इसमें मतलब मसाला डालना भरना और सब कुछ उसको तैयार करना, कई प्रकार के पदार्थ इसके अंदर लगते हैं मसाले में।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो घर घर भी जा कर के हम बेच लेते हैं, रास्ता जिधर से होता है तो जिनको ज़रूरत होती है वो ले लेते हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ जी।
आप अकेले हैं घर पे, आपकी पत्नी है नहीं?
नहीं, यहाँ पत्नी नहीं है, अकेला।
हम्म। तो दुकान पे अकेले आप रहते हैं या फिर किसी का सहयोग रहता है घर वालों का?
नहीं, अभी तो हम अकेले रहते हैं।
हम्म।
लड़का है तो वो भी अभी वीडियो वगैरह के इधर उधर चक्कर में है, थोड़ा सा वो भी परेशान है इससे घटना की वजह से।
हम्म।
लेकिन धीरे धीरे सबको लगाएंगे इसी में और जब काम बढ़ाएंगे, अभी तो हम अकेला भी कर लेते हैं, जैसे काम बढ़ेगा वैसे फिर लड़के को भी लगाएंगे इसमें।
हम्म। हम्म।
हाँ जी।
तो आप लोग शुभकामना दीजिए और बल दीजिए। कमेंट करके एक बार बताइए कि ये दुकान को कितना आगे बढ़ाएं, क्योंकि कहीं ना कहीं इस दुकान की इनको और इनके परिवार को ज़रूरत है। इस मामले से संबंधित आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नई खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।